नमस्कार friends, welcome to my channel. मैं आपकी होस्ट mamta मलिक। आज आपके लिए जो रेसिपी लेके आई हूँ वो लेके आई हूँ आम का अचार, जो कि सबको बहुत पसंद आता है और मैं आपको बड़े आसान तरीके से बनाना सिखाऊंगी। अगर आप मार्केट से लेते हो तो वो सिरका डाल देते हैं, उससे बच्चों के गले बहुत ख़राब हो जाते हैं, इसलिए मैं आपको बड़े आसान तरीके से बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। आम का अचार डालने के लिए हमने एक किलो अम्बी ली है और आधी कटोरी सरसों का तेल लिया है। मसालों में हमने लिया है नमक लिया है, हींग ली है, हल्दी ली है और देगी मिर्च ली है। देगी मिर्च से इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। और आम के अचार के लिए हमने जो मसाला तैयार करना है उसके लिए लिया है हमने सौंफ ली है और हमने कलौंजी ली है और हमने मेथरे लिए हैं और साथ में हमने राई ली है। आप काली राई भी ले सकते हो, पीली राई भी ले सकते हो। सबसे पहले हम अपनी अम्बियों को अच्छे से धो लेंगे और धोकर फिर काटेंगे। मैंने अपनी अम्बियों को अच्छे से धो लिया है और सुखा दिया है कि इसके ऊपर कोई पानी ना रहे। अब इसे हम काटेंगे। सबसे पहले ये इसका ऊपर का पार्ट है, उसको हम काटेंगे। हमने अपनी अम्बियों को काट लिया है छोटे-छोटे टुकड़ों में। अब इसका मसाला तैयार करेंगे। सबसे पहले हम अपनी गैस ऑन करेंगे। सबसे पहले हम तीन चम्मच इसके अंदर सौंफ की डालेंगे, एक चम्मच हम राई की डालेंगे और दो चम्मच हम लोग मेथरे डालेंगे और एक चम्मच हम लोग कलौंजी की डालेंगे। अब फिर इसको हम हल्का सा रोस्ट करेंगे कि इसकी नमी निकल जाए। हमें ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, इसको हल्का सा रोस्ट करना है, बिल्कुल सिम पे। बस एक से दो मिनट ही लगेंगे। अब हम गैस बंद कर देंगे। अब अपने जो हमने मसाला रोस्ट किया है उसको हम ग्राइंड करेंगे। हल्का सा ग्राइंड करना है, ज़्यादा नहीं करना हमने।
अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। हल्का सा करना है हमने, ज़्यादा नहीं करना। थोड़ा सा और करेंगे एक बार। हाँ जी, अब बिल्कुल ठीक हो गया है। हमें ऐसे ही दरदरा चाहिए। मैं अभी आपको दिखाती हूँ। अब देखिए, हमें ऐसा ही दरदरा मसाला चाहिए, ज़्यादा नहीं पीसना हमने, ऐसा ही टेस्ट अच्छा आएगा इससे। अगर हम बिल्कुल पीस देंगे तो फिर अच्छा स्वाद नहीं आएगा। आप इसको ऐसे मसाले को पीस के रख लीजिए और उसको जब भी मसाला बना बना पड़ा होगा आपके पास और दो चार अम्बियाँ काटी और ऐसा मसाला मिक्स किया और आपका अचार तैयार हो जाएगा। दो दिन में तैयार हो जाता है। सबसे पहले हम अपनी कटी हुई अम्बियों के अंदर हम दो चम्मच नमक के डालेंगे। बाकी नमक अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं, क्योंकि अचार में नमक जलता ही डलता है, दो चम्मच तो डलेंगे ही डलेंगे। और एक चम्मच हम हल्दी का डालेंगे अपनी अम्बियों के अंदर। एक चम्मच हम देगी मिर्च का डालेंगे, इससे इसका रंगत बहुत अच्छी आएगी। आधा चम्मच हींग का डालेंगे, इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, उसकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी। जो हमने मसाला पीसा था, पाँच चम्मच हम लोग इसमें ऐड करेंगे। अब हमारे सारे मसाले डल गए हैं। अब इसके ऊपर हम आधी कटोरी सरसों का तेल डालेंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरा आम का अचार रेडी है। इसको दो दिन के लिए धूप में रख लेंगे, उसके बाद खाने के लिए रेडी है। अगर आपको मेरे आम के अचार की रेसिपी अच्छी लगी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएँ और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें। Thank you.